नमस्कार, आप देख रहे हैं Eknews24 और मैं हूं वरीशा आपके साथ। बिहार के सीतामढ़ी से हैरान करने वाला मामला सामने आया है, जिसे जान के KK pathak भी माथा पकड़ लेंगे। दरअसल यहां पर एक स्कूल में 501 बच्चों का एडमिशन है, जबकि 316 बच्चों की हाजिरी बनी थी। वहीं स्कूल में छात्रों की उपस्थिति मात्र 165 थी। KK pathak के राज में सरकारी स्कूलों में एमडीएम योजना लूट का एक बड़ा जरिया बना हुआ है। बराबर एमडीएम की राशि और चावल की लूट के खेल का खुलासा होता रहा है। इस लूट में एमडीएम योजना से जुड़े कई अन्य कर्मी भी संलिप्त रहे, यानी सिर्फ प्रधान शिक्षक ही नहीं बल्कि पूरी सुनियोजित तरीके से लूट को अंजाम किया जाता है। बीच-बीच में खुलासे भी होते रहे हैं, प्रधान शिक्षक और अन्य बेनकाब होते भी हैं और कार्रवाई भी होती रहती है। आइए पूरी मामला को विस्तार से इस वीडियो में जानते हैं। मामला सीतामढ़ी जिले के परिहार प्रखंड का है, जहां के प्रधान शिक्षक एमडीएम में लूट की हद ही पार कर दिए थे। अब उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। इस बीच प्राथमिकी में आरोपित प्रधान शिक्षक रामनाथ प्रसाद ने कहा कि सब चोर हैं। उन्होंने पहले ही मामले को झूठा करार दिया, बाद में खुद को भी चोर बताने से परहेज नहीं किया। शिक्षा समिति के अध्यक्ष ने किया भांडाफोड़। यह मामला परिहार प्रखंड के मिडिल स्कूल शिवनगर का है। वहां के विद्यालय शिक्षा समिति के अध्यक्ष रामनाथ चौधरी ने डीपीओ एमडीएम से शिकायत की थी कि प्रधान शिक्षक 80% बच्चों की हाजिरी बनाते हैं, जबकि 50% बच्चे ही मौजूद रहते हैं। इस तरह एमडीएम के चावल और राशि का घोटाला कर लिया जाता है। डीपीओ ने इसकी जांच कराई तो निरीक्षण के दिन पाया गया कि एमडीएम पंजी में 333 बच्चों का जिक्र है, जबकि मौजूद थे मात्र एक बच्चे। जांच रिपोर्ट के आलोक में डीपीओ ने 10 अक्टूबर 2023 को प्रधान शिक्षक से स्पष्टीकरण पूछा था, लेकिन उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। प्रधान ने कोई जवाब नहीं दिया। डीपीओ द्वारा इकतीस दो, इकतीस दिसंबर 2023 को भी प्रधान से जवाब मांगा गया, फिर भी उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया। 25 जनवरी 2024 को डीईओ को खबर मिली कि प्रधान शिक्षक कोई जवाब नहीं दे रहे हैं, तो डीईओ ने प्रधान शिक्षक के वेतन पर लोक, रोक लगाने के साथ ही एमडीएम डीपीओ को खुद स्थलीय जांच करने के आदेश दिए। साथ ही कहा कि अगर जांच में प्रधान शिक्षक सहयोग नहीं करते हैं तो उनके खिलाफ शीघ्र प्राथमिकी दर्ज कराएं। डीपीओ ने जांच में पाया कि नामांकन 501 बच्चों की है, जबकि हाजिरी 316 की बनी है और उपस्थिति मात्र एक सौ पैंसठ बच्चों थे।
डीपीओ की मांग के बावजूद प्रधान शिक्षक द्वारा उन्हें एमडीएम का अभिलेख नहीं दिखाया गया था। फिर 31 मार्च को पूछा स्पष्टीकरण। एमडीएम के डीपीओ ने एक बार 31 मार्च 2024 को प्रधान के स्पष्टीकरण पूछा। साथ साथ ही जवाब नहीं देने पर प्राथमिकी दर्ज कराने का चेतावनी दी, पर वो कोई जवाब नहीं दे सके। इसके बाद डीपीओ ने 10 अप्रैल 2024 को परिहर बीईओ के प्राथमिक दर्ज कराने का आदेश दिया है, जिसके आलोक में प्राथमिकी दर्ज कराई गई है। आरोपों को लेकर प्रधान शिक्षक रामनाथ प्रसाद ने पहले कहा कि ऐसा कुछ नहीं है, फिर बाद में कहा कि वार्ड सदस्य द्वारा शिकायत किया गया था, वह रंगदारी की मांग करते थे। अब स्कूलों में ऐसी बात नहीं है कि किसी को दिया जा सके। उन्होंने स्वीकार किया कि सब चोर हैं, इससे वे भी शामिल हैं। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। इसी तमाम खबरों की जानकारी के लिए आप देखते रहें Eknews24 को। हमारा Facebook पेज को लाइक करें और हमारे यूट्यूब चैनल Eknews24 को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।